अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद Sajjad Ansari. नाविल के सिलसिला को जारी रखते हुए आज हम और आप देखेंगे Maulvi Nazeer ahmed की novel nigari। आइए आगाज़ करते हैं आज के इस नशिस्त का। उर्दू अदब में फ़न novel nigari का आगाज़ मौलवी नज़ीर से हुआ। इनसे क़बल दास्तानों का आम रिवाज मिलता है। Nazeer ahmed ऐसे पहले नाविल निगार हैं जिन्होंने क़िस्सा गोई यानी दास्तान के फ़न को नया शक्ल दिया। इन्होंने न सिर्फ़ उर्दू अदब को हयात इंसानी के कर्ब व इज़्तिराब और तर्ज़ मुआशरत के नशीब व फ़राज़ से मुतारुफ़ कराया, बल्कि इंसानी ज़िंदगी और उसके तर्ज़ फ़िक्र व अमल में गैर मामूली तब्दीली पैदा की। वो नौ उम्र लड़कियों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने और उन्हें ख़ुद कफ़ील बनाने के लिए के दाई थे। अपने नज़रिया अखलाक के ज़रिए एक मुहज़्ज़ब और शाइस्ता समाज की तामीर नौ के लिए कोशां भी रहे। देखिए, इनका पहला नाविल अठारह सौ उनसत्तर ईस्वी में मंज़र आम पर आता है। इस ज़माने में सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक चल रही थी, वो अदब को अदब में इसलाह कर रहे थे और ये उनके दोस्त में से थे, लिहाजा इन्होंने भी असर कबूल किया और जो दास्तान गोई का रिवाज था उसे उससे हट करके एक नई चीज़ जिसमें हकीकत पेश की जा सकती थी उसे इसने मंज़र आम पर लाया, जिसे novel nigari, नाविल का नाम दिया गया। उन्नीसवीं सदी में ग़दर भी होता है। औरतों की हाल हाला हालात जो थी वो काफ़ी ख़राब थी, औरतों को तालीम से महरूम रखा जाता था। इन सब चीज़ों को Nazeer ahmed ने अपनी आँखों से देखा और इन्हें एक सिन्फ़ की हैसियत दी जिसे नाविल कहा गया। इनके नाविल इसी मरकज़ी नुक्ता के गिर्द पेश गर्दिश करते हैं। इन्होंने अपने तयशुदा नस्बुल ऐन से ज़रा भी इनहराफ नहीं किया, जिसने इनके फ़नी हुस्न को नुकसान पहुंचाया, जिसकी वजह से इनके बाज़ नाविल बेरंग, खुश्क और फीके नज़र आते हैं और ये फीके होगा, फीके नज़र आते हैं। इनके इब्तिदाई नाविलों में जो फ़नी नुक्स मौजूद है उसे नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि वो एक नई चीज़ की बुनियाद डाल रहे थे। इसके अलावा एक वजह ये भी है कि इन्होंने बाकायदा तौर पर नावल लिखना शुरू नहीं किया था, जब उसके बच्चों के लिए मौज़ूँ दरसी किताबों किताबें नहीं मिली तो ख़ुद से लिखना शुरू किया, जिसे बहुत पसंद किया गया और बाद में उसे शाया कर दिया गया। देखिए, चूँकि एक नई चीज़ नई सिन्फ़ की बुनियाद डाल रहे थे और इनका मकसद जो है समाज का इसलाह करना था, औरतों को, औरतों की इसलाह करनी थी, लिहाजा ये जो नुस्बुल ऐन है ये इनके हर सत्र में पाया जाता है और अगर नुक्ता नज़र ज़्यादा हावी हो जाए तो वो फ़नी हुस्न को नुकसान पहुंचाता है और यही इनके साथ भी हुआ है। बड़ी बेटी के लिए miratul uroos, ये उर्दू का पहला नावल भी है जो अठारह सौ सत्ताईस में शाया हुआ। छोटी के लिए मुंतखबुल हिकायात और बेटे के लिए चंद पंद लिखा। इसके बाद इन्होंने कई नावल लिखे जिनमें बिनातुन्नाश, तौबतुन्नसूह, फ़साना मुब्तला, इब्नुल वक्त, अय्यामा और रोयाए सादिका काबिल ज़िक्र हैं। आप इन नावलों के जो साल इशाअत है उन्हें भी याद कर लें। ये नावल मौज़ू और फ़न के लिहाज से उर्दू अदब का कीमती सरमाया है। Nazeer Ahmed प्लाट की अहमियत से बखूबी वाकिफ़ थे। अगरचे इब्तिदाई नावलों के प्लाट ढीले ढाले हैं, लेकिन बाद के नावल मसलन अय्यामा और फ़साना मुब्तला का प्लाट उम्दा प्लाट का मिसाल है। Nazeer Ahmed को किरदार निगारी में महारत हासिल थी। इनके किरदारों की एक खूबी ये है कि किरदारों के नाम से ही किरदारों किरदार के बारे में पता चल जाता है। मसलन अकबरी, असगरी, नसूह, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग, कलीम, फ़हमीदा और इब्नुल वक्त वग़ैरह। देखिए, चूँकि नज़ीर Nazeer Ahmed के सामने तो प्लाट का कोई मिसाल था ही नहीं, यानी उनसे पहले तो दास्तानें थीं और किरदार निगारी में उन्हें काफ़ी महारत हासिल थी। अब देखिए, उनके किरदारों में जो ये खूबी है कि उनके नाम से ही पता चल जाता है कि उनकी उनका किरदार क्या है। जैसे अकबरी तो वो अकबर होगा, असगरी बरी होगी, नसू यानी कि नसीहत कर नसीहत करेगी, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग यानी कि वो पूरी तरह से ज़ाहिर होगा, उन कलीम यानी कि काफ़ी ज़्यादा बोलने वाला होगा, फ़हमीदा काफ़ी समझदार होगी, इब्नुल वक्त यानी कि वक्त के मुताबिक होगा वगैरह। इन्हें मुकालमा निगारी में भी गैर मामूली कुदरत हासिल थी। इनके मुकालमे छोटे और किरदारों के हस्ब हाल होते हैं। इनके नावलों की सबसे अहम खुसूसियत हकीकत निगारी है। चूँकि Nazeer Ahmed अपने मकसद में पूरी तरह वाज़ेह थे, इसलिए इनके नावलों में हकीकी ज़िंदगी के मुरक़्क़े मिलते हैं। इन्होंने अपनी इस्लाही व तबलीग़ी नुक़्ता नज़र के इज़हार के इज़हार के लिए आम फ़हम और रोज़मर्रा की ज़बान को वसीला बनाया। अलमुख्तसर हम ये कह सकते हैं कि उर्दू novel nigari के मैदान में Maulvi Nazeer Ahmed अपनी इस्लाही मकसदियत, फ़न्नी चाबुकदस्ती और अपनी जुदागाना सलाहियतों के बिना पर सफ़ अव्वल के novel निगारों में शामिल हैं। इनके नाविल बाज़ नुक़्स के बावजूद उर्दू अदब का गिरां कदर सरमाया हैं सरमाया हैं और इन्हीं के बुनियाद पर आगे चलकर उर्दू नाविल का कसर बुलंद तामीर हुआ। अज़ीज़ नाज़रीन, आज आपने देखा Nazeer Ahmed की novel nigari। इस video को देखने के बाद आप Nazeer Ahmed की novel nigari की जो खसूसियात हैं उनसे वाकिफ़ हुए होंगे। उम्मीद है कि आपको ये video पसंद आया होगा और ये आपके निसाब के मुताबिक होगा और आपके इम्तिहानात में काफ़ी मुआविन साबित होगा। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आपको कहीं भी मेरी गलती दिखी हो तो बराए मेहरबानी उसकी निशानदेही करें ताकि शुक्रिया के साथ मैं उसे दुरुस्त कर लूँ। अब इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम।